वेलकम बैक दोस्तों क्रिकिट ट्रेंडी की एक और बैतरीन वीडियो में आपका स्वागत है जहां आज की वीडियो में हम रीकैप करेंगे दोस्तों 2008-2019 तक कौन सा प्लेयर है सीजन दर सीजन जिसने सबसे जादा सिकसेज लगाई है तो दोस्तों आप भी गैस करते रहिए और दोस्तों अपनी कमेंट करके रहे बताईए कि कौन सा किलाड़ी आईपेल 2020 में सबसे ज़्यादा सिकसेज लगाएगा और किसकी टीम जीतेगी आईपेल 2020 का सीजन दोस्तों बात कीजा आईपेल 2008 की तो वहाँ काफी बड़े बड़े नाम थे महेंदर सिंग दोनी, एडम गिल किस्ट, एंड्रियू साइमंड्स तो दोस्तों यह है इन में से किसी भी किलाड़ी ने इस सीजन सबसे जाधा चक्य नहीं लगाए जो उस सीजन में सबसे जाधा चक्य लगाने वाले प्लेयर से दोस्तों वो थे मुंबाई इंडियन्स के सनज जैसूरिया उन्होंने 14 इनिंग्स में 31 छक्के लगाए और वो सीजन में सबसे जादा छक्के लगाने वाले प्लेयर बने दोस्तों तो उसमें एडम गिलकिस्ट दोस्तों एडम गिलकिस्ट के नाम राया सीजन जिन्होंने डैकन वे भी दोस्तों इन में से किसी खिलाडी ने वो सीजन अपने नाम नहीं किया सबसे जादा छक्के लगाने में उस सीजन को अपने नाम किया रोयल चैलेंजर बैंगलोर के रॉबन उथापा ने दोस्तों उन्होंने 16 मैच खेले 16 इनिक्स खेली जिसमें उन्होंने 27 चक्के लगाए और वो सबसे आदा छक्के मारने वाले प्लियर बिने उस सीजन के दोस्तों 2011 की बात करें तो दोस्तों ये सीजन राय युनिवर्सल बॉस के नाम जी हाँ दोस्तों क्रिस गेल के नाम रही है सीजन जिन्होंने सबसे कम मैच खेले और उस सीजन काफी अच्छे छक्के लगा और काफी अच्छे फॉर्म में थे उन्होंने रोयल चैलेंजर बैंगलोग से खेलते वे कुल बारही मैच खेले जिसमें 44 छक्के लगाए दोस्तों इसके बाद अगले सीजन की बात करें 2012 की तो ये सीजन भी दोस्तों क्रिस गेल के ही नाम रहा और इस सीजन में दोस्तों वन आफ दा बेस्ट पर्फॉर्मेंस कही जा सकती है क्रिस गेल की दोस्तों क्योंकि इस सीजन में उन्होंने एक सीजन में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाए जो की अभी तक कायम है दोस्तों क्रिस गेल ने रोयल चिलेंजर बैंगलोर की तरफ से खेलते हैं वे 15 मैचों में 59 शक्के लगाए दोस्तों जो रिकॉर्ड अभी तक कायम है और उस सीजन में ये रिकॉर्ड काफी बड़े मार्जिन से दूर था दोस्तों पहले नमबर पर क्रिस गेल थे जिन्होंने 59 शक्के लगाए थे और दूसरे नमबर पर केविन पीटरसन थे जिन्होंने केवल 20 शक्के लगाए थे तो दोस्तों पहले और दूसरे नमबर के वीच में कितना गैप है आप खुदी देख सकते हैं दोस्तों 2013 का सीजन दोस्तों वह भी रहा यूनिवर्सल बॉस के नाम क्रिस गेल के नाम जी हां दोस्तों उन्होंने रोयल चलेंजर बेंगलोर से खेलते वे 16 मैचों में 51 शक्के लगाए दोस्तों वह भी सीजन का बैस्ट था इसके बाद सीजन 24 की बात की जाए तो दोस्तों उस सीजन ग्लैन मैक्सवेल जो की उस टाइम किंग्स 11 पंजाब की टीम में थ किंग्स 11 पंजाब की टीम से खेलते वे उन्होंने 16 मैचों में 36 शक्के लगाए दोस्तों उनका प्रदेशन काफी अच्छा था और वह सीजन के वैस्ट सिक्स हिटर रहे उसके बाद दोस्तों 2015 में एक बार फिर यूनिवर्सल बॉस ने अपनी बाजी मारी उन्होंने रॉ विराट कोली ने सबसे जादा रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया वहीं इस सीजन सबसे जादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया यहां दोस्तों यह वही सीजन था जिसमें विराट कोली ने एक ही सीजन में चार्ज शक्क लगाए थे दोस्तों रोयल चैन्जर बैंगलोर में काफी ही अच्छे अच्छे प्लेयर थे क्रिस गिल, ग्लेन, मैक्सविल, विराट, कोली, मिस्टर 360, एबीडे विलियस और काफी सारे और भी खिलाडी दे पर इनके बावजूद एक नया नाम सामने आया जो की काफी अच्छे और यंग खिलाडी है जिया दोस्तों जानते हैं सबसे अधा चक्के आंद्रे रसल ने लगाए थे दोस्तों कोलकाता नाइट रैडर्स की टीम से केलते वे आद्रे रसल ने 14 मैच में 52 चक्के लगाए और दोस्तों अंद्रे रसल इस सीजन के बेस्ट सिक्स हिटर रहे जहाँ उन्होंने किसी भी बॉलर को नहीं अच्के क्या होंगे वो MS Zoni क्या होंगी वो Chris Gay क्या होंगे वो आंद्रे रसल रिशफ पंत रोई शर्मा विराट कोली या ABD विलयस या कोई और आपका पसंदीदा के लाड़ी दोस्तों क्या है आपकी राय कमेंट में जरूर लिखेगा और दोस्तों वीडियो को शेर करना ना भूले और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें.